जय हिंद, एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत है। UP POLICEBharti2022 के अंतर्गत जो असिस्टेंट ऑपरेटर या रेडियो ऑपरेटर या head operator की वैकेंसी आई है, इसमें एक अलग से टॉपिक इंक्लूड किए गए हैं जो कि गाइस साइंस का है, यानी फिजिक्स। और ये एक इम्पोर्टेंट है, आप सभी जानते हैं कि इसमें पहले ही बता रखा है कि हर एक सब्जेक्ट में 50% आपको अनिवार्य किए गए हैं, मतलब 50% अंक आपको अर्जित करने पड़ेंगे। एंड, uh, मेरे प्यारे भाई, कुल मिलाकर के कहने का मतलब ये है कि चाहे आपका वो नॉर्मलाइजेशन करने के बाद 50% बने या आपका रॉ मार्क्स ही 50% बने, लेकिन 50% आपका होना चाहिए। तो आपको हर एक सब्जेक्ट को अब ध्यान देना होगा, हर एक सब्जेक्ट पर गाइस आपको अपना दिमाग लगाना होगा। चलिए मेरे प्यारे भाई, अब आपका सिलेक्शन आपकी मुट्ठी में, क्योंकि अब आपके साथ पूरी तन मन के साथ लगे हैं exam guruji by arvind sir. चलिए आज की इस बेहतरीन लाजवाब क्लास की शुरुआत करते हैं। मरम्मत चल रही है ज़िंदगी की साहब, उठेंगे जल्द ही तूफान लेकर। बहुत ही लाजवाब लाइन लिखी गई है कि जो हमारी ज़िंदगी की मरम्मत है ये चल रही है और लगभग 7 से 8 महीने ये मरम्मत और चलने वाली है और उसके बाद हम बहुत ही जल्द उठने वाले हैं एक नया तूफान लेकर के। हमें उम्मीद ही नहीं बल्कि यह पूरा विश्वास है कि आप भी गाइस इसमें शामिल हो जाएंगे। निश्चित है कि आपका भी सिलेक्शन हो जाएगा, आप भी गाइस एक वर्दी वाले हो जाएंगे। चलिए मेरे प्यारे भाई, बढ़ते हैं क्वेश्चंस की तरफ। आप सभी को बता दें, अगर क्वेश्चंस की क्वालिटी आपको स्पष्ट नहीं दिख रही है तो आप अपने क्लास की यानी कि वीडियोस की क्वालिटी को थोड़ा हाई कर लीजिएगा। आप जो वीडियो की क्वालिटी है इसको 360p पर आप चलाएंगे तो आपकी क्लास जो है गाइस ये बेहतर तरीके से दिखाई पड़ेगी। पहला क्वेश्चन आपके सामने, प्रतिध्वनि का कारण क्या है? प्रतिध्वनि का कारण क्या है? कहने का मतलब ये है मेरे प्यारे भाई कि आप अगर किसी बंद कमरे में बोलते हैं या कुएं में बोलते हैं तो आपको अपनी ध्वनि पुनः सुनाई देती है और आपको अपनी ध्वनि पुनः सुनाई देने को ही कहा जाता है प्रतिध्वनि। और प्रतिध्वनि का कारण क्या होगा अगर कहा जाए मेरे प्यारे भाई, तो याद रखना ध्वनि का परावर्तन। ध्वनि का परावर्तन यानी कि ध्वनि का आपस में टकराना, जिसकी वजह से प्रतिध्वनि होती है। ए आंसर आपका यहाँ पर बिल्कुल परफेक्ट होगा। जो भी प्यारे भाई बहन मित्र यहाँ पर ऑप्शन ए बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला आपके सामने कि झूला झूलते समय कोई व्यक्ति झूला पर खड़ा हो जाए तो उसका आवर्तकाल या उसका जो टाइम पीरियड है ये कैसा होगा? थोड़ा समझने की कोशिश करना, फटाफट आंसर दो। कहने का मतलब यह है कि अगर गाइस आप झूला झूल रहे हैं और झूला झूलते समय कोई भी व्यक्ति हो वह झूला पर अगर खड़ा हो जाएगा तो आवर्तकाल या उसका टाइम पीरियड कैसा होगा? तो मेरे प्यारे भाई उसका जो आवर्तकाल है ये घट जाएगा या डिक्रीज हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर आपका बिल्कुल सही होगा। जो भी प्यारे भाई बहन मित्र यहाँ पर ऑप्शन बी घट जाएगा बता रहे हैं, बिल्कुल सही आंसर होगा। अगला आपके सामने, यदि झूला झूलते मतलब झूलते हुए कोई व्यक्ति गाइस एक व्यक्ति के स्थान पर दो व्यक्ति बैठ जाए। मतलब ये हुआ गाइस कि अगर आप झूला झूल रहे हैं और आपके झूले पर आप बैठे हुए हैं, उसके साथ अगर कोई दूसरा बैठ जाता है तो आवर्तकाल में क्या परिवर्तन आएगा। और गाइस आपने इसके पहले ये इस प्रकार के क्वेश्चंस की लैंग्वेज इस प्रकार देखी होगी कि कोई लड़की झूला झूल रही है, उसके बगल में कोई दूसरी लड़की आकर बैठ जाती है तो उसका आवर्तकाल कैसा होगा। इस प्रकार से आपने क्वेश्चन पढ़े होंगे। बट मेरे प्यारे भाई ये थोड़ा लैंग्वेज ही चेंज किया गया कि यदि झूले पर एक व्यक्ति के स्थान पर दो व्यक्ति बैठ जाएं तो आवर्तकाल कैसा होगा। मेरे प्यारे भाई चाहे एक व्यक्ति बैठे चाहे दो व्यक्ति बैठे, आवर्तकाल जो है ये सेम ही रहेगा, मतलब अपरिवर्तित रहेगा। जो भी प्यारे भाई बहन मित्र यहाँ पर ऑप्शन सी अपरिवर्तित रहेगा बता रहे हैं, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, परफेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी। जो भी हमारे डियर फ्रेंड्स ऑप्शन सी बता रहे हैं बिल्कुल सही हो जाएगा। सेकंड पेंडुलम का जो आवर्तकाल होता है ये कितना होता है, यहाँ पर ये सेकंड लिखा हुआ है, टाइपिंग मिस्टेक है, इसके लिए क्षमा प्रार्थी हैं और जल्दी जल्दी आंसर देने की कोशिश कीजिए। माय डियर फ्रेंड्स अगर आपने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया है तो एक बार लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि इसमें आपकी जिम्मेदारी है, फ़र्ज आपका बनता है कि कम से कम आप क्लास को तो लाइक कर ही दिया करो। तो जो भी प्यारे भाई बहन अभी तक क्लास को लाइक नहीं किए वो लाइक ज़रूर कर देंगे। जो गाइस सेकंड पेंडुलम होता है इसका जो आवर्तकाल होता है ये दो सेकंड का होता है। मेरे प्यारे भाई अगला क्वेश्चन आपके सामने कि जो केशिका नली होती है उसमें जो जल का ऊपरी सतह होता है ये किस लेंस का बना हुआ होता है, इसका आंसर आपको बताना है। मतलब गाइस जो केशिका नली होती है इसमें जो जल का ऊपरी सतह होता है ये किस लेंस से निर्मित होता है, अवतल, उत्तल, समतल या फिर कोई नहीं। जल्दी जल्दी आंसर दीजिए। इसका जो सही आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई वो हो जाएगा उत्तल दर्पण का सही आंसर होगा, सॉरी मतलब उत्तल का होता है। ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला देखो, अगला क्वेश्चन है कि द्रव का घनत्व अधिक होने पर जो पृष्ठ तनाव है ये कैसा होगा। इसी प्रकार एग्जाम में आपके क्वेश्चन आने वाले हैं जो कि एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। तो मेरे प्यारे भाई याद रखना, द्रव का जो घनत्व है ये अधिक हो जाएगा तो जो उसका पृष्ठ तनाव है ये कैसा होगा मेरे प्यारे भाई, वो भी अधिक हो जाता है या फिर बढ़ जाता है। राइट आंसर होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए। तो जो भी प्यारे भाई बहन मित्र यहाँ पर ऑप्शन ए बढ़ जाता है बता रहे हैं, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। पारे को जब एक बर्तन में रखा जाता है तो मेनिस्कस होता है। कहने का मतलब यह है मेरे प्यारे भाई, थोड़ा समझने की कोशिश करना कि जब पारे को एक बर्तन में रखा जाएगा तो मेनिस्कस का मतलब होगा इसकी उसमें जो मतलब वो किसका आकार ले लेता है, ये आपसे कहा गया है मेरे प्यारे भाई, वो उत्तल का आकार लेगा। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। ऊंचाई बढ़ने पर वायुमंडलीय दाब में क्या परिवर्तन होता है, इसका आंसर आप बताएंगे।
देखो, अगर ऊंचाई बढ़ती है तो वायुमंडलीय दाब मेरे प्यारे भाई जो है ये घटता है। याद रखना ऑप्शन बी यहाँ पर आपका बिल्कुल सही होगा। अगर ऊंचाई बढ़ती है तो वायुमंडलीय दाब जो है ये कैसा होगा, घटेगा। ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। एक बार जो है गाइस ये किसके बराबर होता है? आप सभी जानते हैं कि दाब का सीजीएस पद्धति में मात्रक जो होता है ये क्या होता है, बार होता है। वहीं अगर एसआई पद्धति में बात की जाएगी तब आप कहेंगे पास्कल होता है। मेरे प्यारे भाई याद रखना, जो एक बार है ये मेरे प्यारे भाई दस की घात पाँच पास्कल के बराबर होता है। Ten to the five five, ten के पावर फाइव पास्कल के बराबर होता है एक बार। तो राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा, टेन के पावर फाइव। याद रखना दस की घात पाँच होगा ना कि माइनस। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर आपका सही होगा। जो भी ऑप्शन सी बता रहे हैं याद रखना ऑप्शन सी होगा, ए नहीं होगा। ऑप्शन सी जो भी बता रहे हैं बिल्कुल सही होगा, करेक्ट हो जाएगा। किसी वस्तु का भार अधिकतम होता है जल में, वायु में, निर्वात में या फिर कहीं भी नहीं। सेम कहाँ, बताइए बताइए सही आंसर क्या होगा। मेरे प्यारे भाई जो इसका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा किसी भी वस्तु का जो भार है ये अधिकतम कहाँ पर होता है, तो वो होता है वैक्यूम में या फिर निर्वात में। राइट आंसर होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी। जो भी हमारे डियर फ्रेंड्स ऑप्शन सी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। पृथ्वी की अपेक्षा चंद्रमा का द्रव्यमान लगभग कितना है, इसका आंसर आप बताएंगे। राइट आंसर क्या हो जाएगा, फटाफट आंसर दो। सही आंसर होगा मेरे प्यारे भाई, देखो द्रव्यमान की बात आपसे कही गई है ना कि भार। अगर भार कहा जाता तो वन बाई सिक्स होता है, आप सभी जानते हैं। लेकिन अगर द्रव्यमान कहा जाएगा, वैसे भी द्रव्यमान गाइस कहा जाए तो कितना है, मतलब सभी स्थानों पर यह निश्चित होता है, ठीक है, ये परिवर्तित नहीं होता है। और क्वेश्चन आपसे क्या कहा गया कि पृथ्वी की अपेक्षा चंद्रमा का जो द्रव्यमान है ये कितना है, तो मेरे प्यारे भाई याद रखना एक बटा इक्यासी राइट आंसर होगा, यानी इक्यासी गुना ज़्यादा। तो ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। भूस्थायी उपग्रह पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाता है कितने समय में? Very very important question for your exam, please take screenshot for revision. My dear student, मैं आप सबको यहाँ पर बता दूं कि यह क्वेश्चन आपके एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप चाहें तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ये आपके लिए बेहतर होगा। भूस्थायी उपग्रह जो है गाइस ये पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाता है 24 घंटों में। राइट आंसर होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी। जो भी प्यारे भाई बहन मित्र यहाँ पर ऑप्शन बी 24 घंटों में बता रहे हैं, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। पृथ्वी पर वायुमंडलीय दाब का कारण क्या है, इसका आंसर आप बताएंगे। ऑप्शन है गुरुत्वाकर्षण, पृथ्वी का परिक्रमण, पृथ्वी का घूर्णन या फिर कोई नहीं। बताइए राइट आंसर क्या होगा।
मेरे प्यारे भाई, पृथ्वी पर जो वायुमंडलीय दाब का कारण है ये होता है गाइस यहाँ का ग्रेविटेशन, यानी यहाँ का गुरुत्वाकर्षण। राइट होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन ए। जो भी हमारे डियर फ्रेंड्स ऑप्शन ए गुरुत्वाकर्षण बता रहे हैं, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। पृथ्वी का पलायन वेग जो है ये कितना होता है? बहुत ज़्यादा गर्मी लग रही है मेरे भाई, बहुत ज़्यादा गर्मी लग रही है और आपको हमारी गर्मी भी नहीं दिख रही है कि मैं आपके लिए इतनी मेहनत करता हूँ, आप क्लास को लाइक तक नहीं करते हो, आप इतने स्वार्थी हो चुके हो। मेरे भाई, आपको अगर दिख रही है कि मैं आपके लिए मेहनत कर रहा हूँ, आपके लिए पूरी जी जान शिद्दत के साथ लगा हूँ आपके सपने को पूरा करने के लिए, तो आप सभी की जिम्मेदारी, ये फ़र्ज बनता है कि कम से कम आप क्लास को तो लाइक कर ही दिया करो। अगर फ़ैन चलाया जाएगा तो सरसराहट की आवाज़ आएगी, जो कि हमारी वॉइस आप तक क्लियर नहीं पहुँचेगी, तब आप कहेंगे कि वॉइस क्लियर नहीं आ रही है, इसलिए फ़ैन भी नहीं चलाया जा सकता। और मेरे प्यारे भाई, मैं गर्मी में बैठ कर आपकी क्लास किसी तरीके से ले रहा हूँ। तो यहाँ पर जो आपका सही आंसर होगा मेरे प्यारे भाई, वो हो जाएगा यहाँ पर जो पृथ्वी का पलायन वेग है यह है 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड। यानी अगर गाइस इस वेग से कोई भी पिंड या कोई भी बे आ, मतलब पिंड आप फेंकते हैं, पत्थर फेंकते हैं, और अगर इस वेग से गाइस वो अंतरिक्ष में चला जाता है तो दोबारा वापस वो नहीं आएगा, ठीक है। अगला है कि जब कोई वस्तु ऊपर से गिराई जाती है तो उसका भार जो है ये कैसा होता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम की दृष्टि से, फटाफट आंसर दो, राइट आंसर क्या हो जाएगा? मेरे प्यारे भाई, कोई भी वस्तु अगर ऊपर से गिराई जाएगी तो उसका भार जो है ये निश्चित है कि परिवर्तित जरूर होगा। कोई भी वस्तु अगर ऊपर से नीचे गिराई जाएगी तो उसका भार जो है कैसा होगा? परिवर्तनशील होगा। राइट आंसर होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए। अगला है कि ग्रहों की गति के नियम को किसने प्रतिपादित किया? मेरे प्यारे भाई, अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, ये आपकी जिम्मेदारी, फर्ज आपका है, ठीक है, तो लाइक ज़रूर करना। ग्रहों की गति का नियम जो है ये किसने प्रतिपादित किया, आपसे यह क्वेश्चन पूछा गया। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा केपलर के द्वारा ग्रहों की गति के नियम दिए गए थे। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। एक जेट इंजन जो है ये किस सिद्धांत पर कार्य करता है, इसका आंसर आप बताएंगे। इसकी जो पीडीएफ है मेरे प्यारे भाई, ये आपको हमारे टेलीग्राम पर मिलेगी। ये टेलीग्राम चैनल है, आप देख सकते हो, जहाँ यूट्यूब लिखा है यहीं पर आप टेलीग्राम चेंज कर सकते हो, है ना। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। देखो जो जेट इंजन है ये किस सिद्धांत पर कार्य करता है, आपसे यह क्वेश्चन पूछा गया। मेरे प्यारे भाई याद रखना, रैखिक संवेग के संरक्षण पर यह कार्य करता है जेट इंजन। राइट आंसर होगा यहाँ पर आपका रैखिक संवेग का संरक्षण, इसके सिद्धांत पर एक जेट इंजन जो है ये अपना कार्य करता है। जो भी प्यारे भाई बहन मित्र ऑप्शन डी बता रहे हैं बिल्कुल सही होगा। अगला कि एक गेंद को क्षैतिज से कितने कोण पर फेंकने से अधिकतम क्षैतिज दूरी तय होगी, बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। फटाफट आंसर दीजिए, राइट आंसर क्या हो जाएगा सभी मित्र बताएंगे।
मेरे प्यारे भाई, अगर कोई भी गेंद है और अगर उसे हम क्षैतिज से फोर्टी फाइव डिग्री या फोर्टी फाइव एंगल पर फेंकते हैं तो जो गाइस उसकी क्षैतिज दूरी है ये अधिकतम तय होगी, ठीक है। तो मतलब 45 डिग्री एंगल यहाँ पर, यानी कि जो गाइस 45 डिग्री कोण है ये आपका सही होगा। 45 डिग्री एंगल आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। जो भी डियर फ्रेंड्स ऑप्शन सी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर होगा, करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। वायुमंडलीय में बादलों के तैरने का जो कारण है ये क्या है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो सभी जानते भी होंगे। फटाफट आंसर दो, राइट आंसर क्या हो जाएगा। देखो जो गाइस वायुमंडल में बादलों के तैरने का कारण है वो है उसका डेंसिटी या फिर उसका घनत्व। सही आंसर होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर डी घनत्व, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन मित्र यहाँ पर ऑप्शन डी घनत्व बता रहे हैं, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि गैस के अणुओं की गतिज ऊर्जा किस ताप पर शून्य होती है। आपको गर्मी लग रही है या नहीं ये जरूर बताना, ठीक है। कमेंट में करके बताओ जल्दी कि आपको भी गर्मी लग रही है या आपके वहाँ मौसम कुछ शीतल सा है, ठंडा सा है। हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा गर्मी है मेरे भाई, बहुत ज़्यादा गर्मी लग रही है, क्या बताएं आपको। किसी तरीके से मैं आपकी क्लास लेता हूँ। मेरे प्यारे भाई जो इसका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा किसी भी गैस अणुओं की जो गतिज ऊर्जा होती है, काइनेटिक एनर्जी होती है, ये होती है मेरे प्यारे भाई दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट है कि जो पारे का तापमापी है ये किस ताप तक प्रयुक्त हो सकता है। सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मेरे प्यारे भाई 360 डिग्री सेल्सियस। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट है कि प्रिज्म द्वारा किस रंग का विचलन जो है ये अधिकतम होता है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए सही आंसर क्या होगा। और अगर आपने क्लास को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है। तो गाइस जो प्रिज्म होता है इससे किस रंग का विचलन जो है ये अधिकतम होगा, यह क्वेश्चन आपसे पूछा गया। इसका जो सही आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई वो हो जाएगा बैंगनी रंग का, वायलेट रंग का। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। किसी गैस में जो उत्पन्न ध्वनि है ये या फिर जो गैस है किसी भी गैस में जो ध्वनि तरंग है ये सदैव कैसी होती है, इसका आंसर आप बताएंगे। चाहे मेरे प्यारे भाई गैस कहा जाए या किसी भी जगह कहा जाए, ध्वनि तरंग जो होती है याद रखना ये सदैव अनुदैर्ध्य तरंग होती है। राइट होगा आपका ऑप्शन नंबर ए अनुदैर्ध्य, बिल्कुल सही आंसर होगा। तो जो भी हमारे डियर फ्रेंड्स ऑप्शन ए अनुदैर्ध्य बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर होगा। द्रव्य तरंगों की जो गाइस तरंग दैर्ध्य है ये किस पर निर्भर करती है, इसका आंसर आप बताएंगे। और अगर आपको स्पष्ट नहीं दिख रहा तो सुन लीजिए, संवेग पर, चाल पर, द्रव्यमान पर या फिर आवेश पर। एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
जो द्रव्य तरंग है मेरे प्यारे भाई, इसके जो तरंग दैर्ध्य है किस पर निर्भर करती है? तो ये उसके चार्ज या फिर उसके आवेश पर निर्भर करती है। राइट होगा आपका ऑप्शन नंबर डी। कौन सा कण सबसे अधिक अस्थायी है? याद रखना यहाँ पर अस्थायी आपसे कहा गया, तो जल्दी जल्दी आंसर दीजिए। मेरे प्यारे भाई जो इसका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा, जो भी प्यारे भाई बहन मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि न्यूट्रॉन जो है ये एक अस्थायी कण है, सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। एंगस्ट्रॉम जो है ये क्या नापता है? एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है, फटाफट आंसर दो। और जिसने क्लास को लाइक नहीं किया लाइक ज़रूर कर देना, ठीक है। आप इतने स्वार्थी ना बनो, मेहनत आपके लिए कर रहे हैं, किसी दूसरे के लिए नहीं कर रहे हैं, अपना कीमती समय आपके लिए खर्च करते हैं। मेरे प्यारे भाई जो एंगस्ट्रॉम है ये क्या मापता है? ये मापता है प्रकाश तरंग दैर्ध्य। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। सयानता गुणांक की जो एसआई इकाई है ये क्या है, ये आपको बताना है। मेरे प्यारे भाई जो सयानता गुणांक है इसकी जो एसआई इकाई होती है ये पॉइज होती है। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल राइट होगा। पास्कल आपका दाब का हो जाएगा, वॉट आपका शक्ति का हो जाएगा। एक फैदम जो है ये किसके बराबर होता है बताइए, इसका राइट आंसर क्या होगा? छः फीट या छः फुट बराबर एक फैदम, छः फीट या छः फुट बराबर एक फैदम राइट होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन बी। जो भी डियर फ्रेंड्स ऑप्शन बी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। टाइपराइटर के आविष्कारक कौन है? सॉकली, पास्कल, सोल्स या फिर वाटरमैन। मेरे प्यारे भाई जो टाइपराइटर के आविष्कारक हैं वो है सोल्स। सही आंसर होगा यहाँ पर आपका सोल्स। पास्कल जो है मेरे प्यारे भाई, ये जो मेरे प्यारे भाई पास्कल है इन्होंने कैलकुलेटर का आविष्कार किया था, ठीक है। कैलकुलेटर का आविष्कार जो है पास्कल के द्वारा किया गया। जेट इंजन किस सिद्धांत पर कार्य करता है अभी आपने देखा था और लगभग जानते भी होंगे, ये आपका रिपीटेड क्वेश्चन है, थोड़ा चेंज किया गया है इसका लैंग्वेज। तो गाइस इसका आंसर आप बताइए तभी मैं आगे बढ़ूंगा, क्योंकि ये इजी बहुत है, मैंने अभी आपको बताया भी है तो आप जानते भी होंगे। फटाफट आंसर दो पहले, फिर आगे बढ़ेंगे। जेट इंजन जो है किस सिद्धांत पर कार्य करता है? रैखिक संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही होगा। अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने आप सभी को बताया था तो आप जानते भी होंगे, रैखिक संवेग संरक्षण आपका बिल्कुल राइट होगा। अगला है कि मानक दाब है, मेरे भाई मानक दाब जो है ये क्या हो जाएगा, इसका आंसर आप बताइए, राइट आंसर क्या होगा? मानक दाब पारे का 760 सेंटीमीटर, पारे का 70 सेंटीमीटर या 70 मिलीमीटर या वायुमंडलीय दाब या फिर 1.2 वायुमंडलीय दाब। मेरे भाई जो मानक दाब है ये पारे का कुल मिलाकर के 70 मिलीमीटर होता है। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही होगा। अगला है कि मैनोमीटर के द्वारा किसकी माप की जाती है? वायु दाब, गैसों का दाब, द्रव्यों का घनत्व, सतह पर तेल का दाब।
मैनोमीटर के द्वारा गाइस हम गैस का दाब का आ, मतलब इसकी माप करते हैं। तो गैस के दाब का माप जो है ये मैनोमीटर के द्वारा किया जाता है। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल राइट होगा। अगला है कि वस्तु की मात्रा बदलने पर इसमें क्या अपरिवर्तित रहेगा? अपरिवर्तित रहेगा यानी कि इसमें चेंजेस नहीं आएंगे। अगर वस्तु की मात्रा बदल दी जाएगी तो इसमें गाइस जो घनत्व है या जो डेंसिटी है इसमें कुछ भी परिवर्तन नहीं आएगा। अगर जगह बदल जा दे दिया जाता है तो उसके द्रव्यमान में कोई परिवर्तन नहीं आएगा। फिर भी अगर मेरे प्यारे भाई अगर आपसे कहा जाता है मात्रा बदलने पर तो मात्रा बदल दिया जाएगा तो उसके घनत्व में कोई भी परिवर्तन नहीं होगा, यानी अपरिवर्तित रहेगा। तो जो भी डियर फ्रेंड्स हमारे यहाँ पर ऑप्शन डी बता रहे हैं बिल्कुल सही होगा। केल्विन मान में मानव शरीर का जो सामान्य ताप होता है ये कितना होता है? आप सभी डिग्री में तो जानते ही हैं, तो अब आपको यहाँ पर बताना है कि केल्विन में कितना होता है। 310 केल्विन बराबर मेरे प्यारे भाई ये जो है 310 केल्विन ये मानव शरीर का सामान्य ताप होता है। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल परफेक्ट होगा। पारा जो है गाइस ये कितने डिग्री सेल्सियस पर जमता है? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, फटाफट आंसर दो। सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा माइनस उनतालीस डिग्री सेल्सियस पर। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही होगा। माइनस उनतालीस डिग्री सेल्सियस अगर तापमान हो जाएगा तो पारा जो है ये जमने लगेगा। अगला आपके सामने उच्च तापक्रम को मापने का यंत्र क्या है? एग्जाम की दृष्टि से ये भी आपका इंपॉर्टेंट है, तो फटाफट आंसर दो। राइट आंसर क्या हो जाएगा? उच्च तापक्रम को हम पायरोमीटर के द्वारा मापते हैं। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ये रहा आपके सामने मेरे प्यारे भाई आंसर इसका, आप जा कर के देख सकते हैं, ठीक है। अगर आपको हमारी मेहनत अच्छी लगी है लाइक ज़रूर करना। ये गाइज आपका फ़र्ज़ है, जिम्मेदारी है, मेहनत आपके लिए करते हैं, पूरी जी जान शिद्दत के साथ आपके लिए लगे हैं, तो आप सभी की जिम्मेदारी है, फ़र्ज़ है कि कम से कम आप क्लास को तो लाइक कर ही दिया करो। तो अगर आपने क्लास को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक ज़रूर कर देना। इस क्लास को अपने मित्र तक शेयर करके साझा करें, उनको भी इसका बेनिफिट मिल सके। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना। गाइस सब्सक्राइब करने से आपको बेनिफिट होगा, कोई भी क्लासेस अपलोड होंगी नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिला करेंगे, तो सब्सक्राइब कर लेना मेरे भाई, ठीक है। और अगर आपको कहीं भी कुछ भी डाउट है तो कमेंट में पूछ सकते हैं। मेहनत कैसी लगी इसकी जो गाइस अपनी राय है वो हमें कमेंट में ज़रूर बताना। आज की इस बेहतरीन लाजवाब क्लास में बस इतना ही। आपका स्कोर कितना रहा सैंतीस क्वेश्चन में कमेंट में ये भी बता देना। तो मेरे प्यारे भाई आज की इस बेहतरीन लाजवाब क्लास में बस इतना ही। मिलते हैं दूसरी नई क्लास में, तब तक के लिए बहुत बहुत थैंक यू. अब सरकारी नौकरी पाना हुआ और भी आसान, अब आपका सपना होगा अपना। जी हाँ, अगर आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब जैसे UP police constable, assistant operator, head operator या फिर रेडियो ऑपरेटर या यूपी लेखपाल या किसी भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है। आप YouTube channel exam guruji by Arvind sir के साथ जुड़कर अपनी तैयारी को और भी परफेक्ट बना सकते हैं।
इस चैनल के माध्यम से आपको free live classes, recorded classes और गवर्नमेंट जॉब के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम अपडेट मिला करेंगे। इसके अलावा सारी क्लासेस के पीडीएफ, हैंड रिटन नोट्स और बुक्स बिल्कुल फ्री में Telegram channel exam guruji by Arvind sir पर मिलेगा। इसके लिए आप टेलीग्राम पर सर्च करें exam guruji by Arvind sir और फाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करके हर एक क्लास की पीडीएफ, हैंड रिटन नोट्स एवं बुक्स को बिल्कुल फ्री में पा सकते हैं। गाइस, अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पर सर्च करें अरविंद जायसवाल ट्रिपल ज़ीरो और वहां पर भी मुझे डीएम कर सकते हैं। कोई भी समस्या है तो वहां पर भी आप मुझसे संपर्क करना चाहते हैं तो संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप फेसबुक पेज को लाइक करना चाहते हैं तो exam guruji by Arvind sir के नाम से फेसबुक पेज है, उसको भी आप लाइक एवं फॉलो कर सकते हैं। तो मेरे प्यारे भाई बहन, आप जुड़े रहिए exam guruji by Arvind sir के साथ, क्योंकि अब आपका सपना होगा अपना, एक सीट कंफर्म है, अब की बार सरकारी नौकरी तुम्हारे हाथों में होगी।